यह एसा प्रश्णा है जिसका उत्वर आज तक किसी ने दिया। लेकिन अमारे पास इसका उत्वर है। इसका उत्वर स्वर्ण के इस प्रकार अध्याए सर्फामुण किया। कि इस प्रकार क्षिफ बुनी 13 स्ट्रियों से विवा करते हैं.. ओर जो तियरा स्तुरी से विभाय करतें है अलग अलग स्तुरियों से अलग प्रकार ke जीवजनतु उत्मन होते हैं जैसे कि आपने काथा सुनी होगी दीती और अधिती अधिती से सारे देवता उत्मन होते हैं और दीती से राक्षश, हिरनकश्वपूर हिरनाक्ष जो थे वो दीती से प्रकट हुए थे और अधिती से देवतागर्ण प्रकट हुए वैसे ही उनकी और अन्य पत्नियों में दो पत्नी थी एक विनिता और दूसरी थी कद्रू कद्रु भी जो ऐसी स्तरी थी जिसके शरीर से कई सर्प जन्म होने वाले थे इसलिए उन्होंने हजार अंडों का जन्म दिया हजार अंडों में से सर्प उत्पन हुए नाग उत्पन हुए और जो वनीता थी उन्होंने दो अंडे दिये या कई जगे बदाते हैं कई अंडे दिये उन अंडों में से घरुड जी प्रकट हुए और पक्षी आदी प्रकट हुए तो यह जो पक्षी है अंडे से आते हैं तो पहले उन्होंने अंडे कुत्पन किये अंडे से पक्षी उत्पन हुए तो इससे यह निश्गर्ष निकाल